बच्चों को आई वरिल का दबाव तो नहीं मना जोगई, बिल्कुल में, उनका स्वतन्त मत है, वो आई वरिल को स्रीकार करना जोगई, बच्चों के उंपर आई वरिल अपना मत खोगते हैं ना, बहुत लास्दाई होता, जैसे आई बोलती है कि तुझको डॉक्टर होने का वड़ी कहते हैं नहीं इंजिनियर होने का, फिर काका बोलता है नहीं साइंटिस्ट होने का, अब वो विचारा एक है, कैसे इंजिनियर, कैसे डॉक्टर, कैसे साइंटिस्ट होने का, आई वड़ी की समस्या ये है, कि जो अपनी जिंदगी में वो हो नहीं पाए, वो अपने बच्चों को करवाना चाहते, तो ये मत उनके उपर मट डाढ़े, उनको स्वतन्त रूप से अपना फैसला करने दीजे, दूसरा, आप जब बच्चों को इस्कूल बेचते हैं, शाला बेचते हैं, तो इस्कूल और शाला का चुनाओ ऐसा करिए, जहां पर होमवर्क ना दिय जाज हैं, क्योंकि होमवर्क देने से बच्चे बिलकुल खराब होते हैं, ऐसे हो जाते हैं, जैसे गधे होते हैं, गधा होता है गधा, उसके उपर बोखा लाज्टे जाओ, लाज्टे जाओ, लाज्टे जाओ, तो बोखा तो लेते जाता हैं, लेकिन उसका अपना mental development बन तो जो बच्चे ज्यादा होमवर्ग करते हैं, क्लास का भी होमवर्ग है, क्यूशन का भी होमवर्ग है, पिराई बाबा का भी होमवर्ग है, उनका जिन्दगी नरख होगा है, और इतना होमवर्ग करकरके वो जिन्दगी में कुछ कर नहीं पाएंगे, क्योंकि जो जीवन में काम नहीं आएगा। तो इसलिए कोशिश करिए कि इसकूल ऐसा हो शाला ऐसी हो जहां होमवर्ट ना मिले। और ज्यादा होमवर्ट वो दे रहे हैं तो शाला के जो पीचर हैं उनको आप ये शिकायच करिए कि हम तो जागती होमवर्ट नहीं होना। तो वो कहेंगे आपने बच्चे को निकाल लो तो निकाल लेने का और वो जो नगर परिशत का स्कूल है उसमें भर्थी करने का। जिला परिशत के स्कूल में भर्थी करने का। फिर आप कहेंगे वहां पर पढ़ाई नहीं होती, कुछ कम पढ़ाई होती है लेकिन वहां के ब जाम पंचायत के स्कूल में पढ़े, बार्जे जिला परिशद के स्कूल में पढ़े, फिर नगर परिशद के स्कूल में पढ़े, कोई कॉंवेंट स्कूल में नहीं पढ़े, और वो भारत के समय सबसे बड़े वज्यानिक है, मेरा आपको ये बताने का है कि पढ़ाई से वैज्ञानिक होने का कोई संबंद नहीं है वैज्ञानिक होने का संबंद माइंड से है आपका माइंड इतना फ्री है जो चिंतन कर सकता है थिंटिंग कर सकता उस पर से साइंटिस्त होना होता है ज्यादा पढ़ाई करके बहुत होमवर्ण करके कोई साइंसिस् दुनिया में कभी में पूर आइस्टाइन का नाम सुना अपने नूटन का नाम सुना ये सब स्कूल छोड़कर भागे हुए थे मालूम है Einstein कक्षा 9 में भाग गया शाला छोड के क्योंकि homework कराती थी और वो homework उसमें उसको रस नहीं आता Newton भाग गया शाला छोड के, कक्षा 8 में और इतना बड़ा scientist बना Einstein इतना बड़ा scientist था Max Fleck बहुत बड़ा scientist था साथ से इस्कूल छोड के बाते आता तो ये इस्कूल छोड कर भागे हुए बच्चे बड़े scientist होते हैं जोकि वो free think कर सकते हैं वतंतर शिर्ट पर उनका होता है इस्कूल में तो इतना रदी है सब कुछ कि वो ना पढ़ने का दिल करता है वो पढ़ाते कैसे हैं मुझे तो हैरानी यह होती है सब बत्वास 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 उसमें पढ़ते रखे उनको महिती है तीचर को कि ये काम नहीं आएगा फिर की वो पढ़ा रहे पढ़ा रहे क्योंकि उन्हें पढ़ार मिल रहा है और उनका time pass हो बच्चों का क्या हो रहा है इसका किसी को कुछ मतलब ले आप खोड़ा ध्यान रखिए इस बात का थोड़ा बच्चा स्वतंपर सोचमे के लिए तयार हो खेले खूदे बागे भागे ये सब करे और free mind हो उसका ऐसी शाला में उसको भरती करें वो शाला म्राधी माध्यम की है तो बहुत अख्चा अंग्रेजी माध्यम में कभी भर्ती मत करे इनले माध्यम से अंग्रेजी एं इपर बार अंग्रेजी जी से म्राठी भाषांतर कएंगा मराठी से. अंग्रेजी भाषांतर किसी ने जिंड़ीन का सारा समय निकलने होंपारा हो. जब उसकी वै दःत बारेत वर्ष तर उना करेंगी उन्थ बीम अक्रिपड़ीयें, जिया सिँछा हो जी हो जायें। इस परधा में कभी मतला आए अपने बच्चों को, और अपने बच्चों से किसी का काॉपपटेशन बस कर ले जैसे कई बार आप बच्चों को बाष थैंन को किसी का उधारेंड देते हैं. नहीं करें हरेंज बच्चा अपने आपिंग है, विशेष है जिसका 90 प्रतिशत मार्ट साता है ना उसकी जिन्दगी के दूसरी बहुत सारी बाते हैं जो नहीं मालूम है और आपके बच्चे को जिसको 50 प्रतिशत आता उसको मालूम है जैसे आपका बच्चा है उसको ज्यानिश्वरी माहिती है लेकिन जो लब्वे प्रक्षट वाला उसको महिती नहीं जानेश्वरी क्या है तो उसकी कुछ विशेश्टाएं है इसलिए दो बच्चों का आपस में कभी भी comparison मत करिए सुना मत करिए और एक दूसरे बच्चों को इससे प्रेरिस मत करिए उसका इतना आता है तो तुमारा आना से यह बिल्कुल नहीं आना से उसका जितना आता है उतना ठीक है आप कभी भी उसको ऐसे करके मत को किए कि उसका इतना आया तुमारा इतना कम आया वो तो इतना लंबर लाया तुमारा इतना कम कभी मत करिए इस परदाश्मर को उसमें भाड इसको लेने दीजिए, लेकिन इस ग्रश्टी से लेने दीजिए कि वो खेल कूद है, यह नहीं कि उसमें उसको मैडल मिले, या उसको ट्रॉफी मिले, मिले तो ठीक है नहीं तो उसमें दवाव नहीं होना चाहिए. जी, देखिए योग गिमार्ग आपको खुद भी नहीं मानूँ मैं आपको सच बताए. आई बाबा जो अपने को सोचते हैं ना कि हम बोलते हैं वो योग गिमार्ग है, आपका मार्ग योग इसलिए नहीं हैं कि आपके उनपर समाज का दबाओ है. समाज का ये दबाओ है, समाज ऐसा सोचता है आशकल कि या तो सब को डॉक्टर होना चाहिए, या तो इजिनियर होना चाहिए, या तो MBA करके किसी को मेनेजर होना चाहिए, या तो यह होना है. इसके अलावा भी समाज में बहुत कुछता है, शेथकरी क्यों नहीं होना चाहिए उसको, कष्टकरी क्यों नहीं होना चाहिए, तो हम जो सोचते हैं, वो समाज के दबाओ में सोचते हैं, समाज वो जिसके आसपास हम रहते हैं, तो हमारा भी चिंतन स्वतंत्र नहीं है, व मैं आपको बोलता हूँ, सबका फ्यूचर भगवान ने तैय किया है, मेरी आई से जाके पूछे, मेरी आई ने मुझको इंजिनिरिंग का सबसे बड़ा अभ्यास कराया, अभी मैं वो सब छोड़कर ये काम करता हूँ, तो मेरी आई कहती है कि तेरे नसीब में ये ही था, तो मांगो भजन कीरतन करता, मांगो तात्याजी के पास आ जाता, मैं भी कुछ सीख लेता, 15 साल में तो 15,000 समाएं होती, होती है नहीं, और एक लाग कारी करता होते हैं, तो सबका नसीब, सबका भविष्य, बगवान का तढ़ किया हुआ है, और उसके आगे कोई चल नहीं सकत तो आप ये चिंता मत करिए, आप सिर्फ इतनी चिंता करिए, कि आप आई वडिल होते हुए, उसको ज्यादा से ज्यादा क्या सुविधा दे सकते हैं, जैसे उसको भूखा नहीं रहना, उसको बिना पंके के नहीं रहना, उसको तकलीफ होती है, उसके लिए पूलर अगर छहीं तो व्यावस्था किया पम्का चाहिए तो व्यावस्था किया, उसको कुछ तक पाउन श्रकता है तो व्यावस्था किया, उसको ठीलने को बैट वर्ल के ईक्षा दभा के बेठा व मैंछने। अभी आपके दबाव में वो अपनी एक्षा दबा के बैठा है, वो कहता है आई बोलती है दौक्तर होना तो वो भी कहगा हाँ हाँ दौक्तर होना, बाबा कहते हैं इंजिनियर होना, हाँ ठीक है इंजिनियर होना, थोड़े दिन में वो कहेगा ना मुझे दौक्तर होना ना चिंता भी मत करिए, आप सिर्फ सुलिधाएं दीजिए उसकों, होमबर्ग मत करिए, क्योंकि मैंने होमबर्ग बहुत किया, और मैं गधा हो गया, सच में गधा हो गया, इतना होमबर्ग किया मैंने, x plus y whole square, x minus y whole square, x plus y whole cube, x minus y whole cube, मेरे जिन्दगी में आज तक कभी भी काम नहीं आएं, सेल्फ स्टड़ी के लिए आप कैसे अभ्याद कराएं, जैसे समाज कलता है न, देश या जीवन या समाज, किसकी स्टड़ी करेंगे, कैसे कराएंगे, मैं आपको एक माहिती देता हूँ, दारेंगे लिए, आपके बेटे को एक दिद पोस्ट ओफिस में लेके जाएंगे, पोस्ट ओफिस है, वहां लेके जाएंगे, और पोस्ट ओफिस में, A, B, C, D से लेकर, X, Y, Z तक जो कुछ होता है, फोस्ट ओफिस है, एक दिन उसको railway station लेके जाएंगे, railway station, और railway station में जो कुछ होता है, A, B, C, D से, X, Y, Z तक उसकी इस्ट ओफिस करेंगे, फिर एक बार उसको नगर परिशद में लेके जाएंगे, फिर एक बार उसको municipality के hospital में लेके जाएंगे, फिर किसी maternity home में लेके जाएगे, A, B, C, B, से लेकर X, Y, Z, फिर किसी दिन उसको गवशाला में लेके जाएगे, किसी दिन उसको कोई ऐसी जगे लेके जाएगे, जहाँ पर मंद बुद्धी बच्चों की शाला चलती है, या जहाँ पर mentoring इटार्डेज बच्चों की, ऐसी करेगा, इस में से उसके रास्ते खुलेगे, यह जो class की study है, यह दुनिया से सबसे खराब इसको जो हम पढ़ते हैं, वो दुनिया के कोई बच्चा नहीं पढ़ता, ना France में, जर्मनी में, ना Sweden में, देनमार्क में, ना अमेरिका में, हमको जो पढ़ाया जाता, वो कोई भ करता दुनिया में, हाँ, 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 सर्टिफिकेट के लिए इतना ही पढ़ाये, जितना सर्टिफिकेट मिलने के लिए आवश्यक है, इस से जाधा नहीं, उतना ही पढ़ाये, जादा ज्यान उसको दीजिए, वो समाज का दीजिए, परिवार का दीजि वो ग्यान उसके धीवन में जरूर काम आएगा और उसमें से उसके रास्ते भी लिकदाएगा Certificate की education बिलकुल बेकार्ची है उसमें knowledge कुछ भी नहीं समाज माने का उतनी ही है जब तक आपके बेटे में ग्यान नहीं है मैं आपको एक माहिती देता हूँ हिंदुस्तान में जिन लोगों को ज्यान हो जाता है उनकी देगरी कोई की पूची जैसे मैं हाँ को नाम लेके कहूँ संत्य ज्यानेश्वर की देगरी आप में पूची आपके घर में संत्य ज्यानेश्वर की फोटो है तो आपने क्यों लगाई दिग्री माहिती है आपको उनकी, फिर फोटो क्यों लगाई, उनको तो कोई दिग्री ने, समर्गूरू रामदास की दिग्री पूछी आपको, छत्रबती शिवाजी महाराज की दिग्री पूछी, शम्भाजी महाराज की दिग्री पूछी, तुकड़ो जी महाराज की दिग जब तक किसी का ज्यान आपको पता है। किसी सामने वाले आदमी के बारे में जबाब का परिशे कराया जाता है कि यह व्यक्ति है, मान लीजे, X, Y, Z उसका नाम है और यह IIT से M-TEC किया हुआ है तो तब तक के लिए महतुता है जब तक आपको उसके ज्यान की महिती में जैसे आपको उसके ज्यान की महिती हो जाती है वो डिग्री उसके लिए बेकार हो जाती है दुनिया में किसी की भी पूजा हुई है के समाज ने किसी को भी महां बनाया है बिना दि carbon agri के आपको और एक महेती दो कि किसी को है किसी को महेंस कि किने ऐगर की कली है कि है आज़मी कठ्षा में पें इंद्रा गांधी रवीन ट्रनाथ ट्यकवर के शून में पढ़ Size स्कूल में परकूल मैं आजवी में दो बार फेल हुई और वो भारत की सत्रे वर्ष पंत प्रधान रही है सत्रे वर्ष अगर दिग्री से देखा जाए तो इंद्रा गांधी इस शाला में क्लर्क नहीं हो सकती शिपाई नहीं हो सकती यह जिस शाला में आप बेखे हैं ना यहां शिपाई होने के लिए मिनिमम् क्वालिफिकेशन बारवी पास है इंद्रा गांधी आठवी फेल थी और सत्रे वर्ष इस देश की राष्ट पती तो इस दान मन्ति पंत प्रधान इंद्रा गांधी की कोई डिग्री नहीं पूछता है उसने जो किया उसको सब पूछते है दुनिया में अगर आप अपने बच्चे को महान देखना चाहते हैं जिसको सब पूछें तो उसकी डिग्री पर चिंता मत करी उसके ज्ञान की चिंता करी ज्ञान हमेशा डिग्री से बड़ा होता है दिगरी कोई महस्तुती नहीं है जब ज्यान बड़ा होता है ये सारी दुनिया में होता है उसकी डिगरी क्या चीज? धिरुवाय अम्मानी की डिगरी नौवी शेल शक्षा नौव में फेल हुआ उसके बावा ने स्कूल से निकाली है और काल ये पढ़ेगा नहीं तो उसको पूछा तू क्या करेगा? तो उसमें का मैं पढ़ने वाला नहीं है तो क्या करेगा? तो उसमें का मुझेioxid हमें की तो फिक है तो उसके बाबा के इस गोश्ष के पैट्रॉल पंप पे उसको नाग्री के लिए रख अजिरू बाइंभाच निको तो पैट्रोल लगी नहिस के अजितान अजिन रख द्डल का, सरफका। जो 9 भी फेल हैं और उस भीरों भाइट के नीचे काम करने वाले बड़े-बड़े PhD, M-tech, MBA लोग हैं वो अभू सा छासा उसके नीचे सा PhD करने वाले काम करते हैं नौ करके हुए गंशामदास बिर्ला का नाम जानते बिर्ला एंपाइट चार क्लास में फेल हो गए इसकूल छोड़ दिया बिजनस में लग गए और आज उनका पूरा सामराज ये दो लाख कोटी का बिर्ला बिर्ला एंपाइट ऐसे ही आपने उनका नाम सुना जमशेजजी ताठा ये अपने सचिन भाई काम करते हैं इंडिका में इनके मालक जमशेज्जी ताठा एक भी क्लास पढने नहीं गए इसकूल ही नहीं गए उनको घर में एक टीचर पढ़ा के गया स्कूल नहीं गए और आज इनका इंपाइए हिंदोस्तान और इंडुस्तान के बाहर का सबसे बड़ा इंपाइए तो दुनिया में दिगरी लेकर पढ़कर कोई बहुत महान हुआ है ऐसे कहानी आप सुना ही दे तो दो चार है बिना दिगरी लेकर इतने उंचे हो गए वो सेफ़न उन्हें में आप जाजें किरलास्कर कंपुनी है न इसके मालिक की एमाहिती ले लिए तो ज्यान की दुनिया में चर्चा है और ज्यान से आपने जो हासिल किया उसकी चर्चा है बिगरी का कोई महत्तु कभी भी किसी समाग में रहा ने बिगरी का महत्त है शिपाई होने के लिए क्लर्ट होने के कार्खून एक शब्द जानते कार्खून, मराधी का शब्द है, बिगरी चाहिए कार्खून होने को, तो कार्खून बनाना है अपने बच्चे को, तो बिगरी पर ज्यान दीजिए, और उसको साइंटिस्ट बनाना है, या समाज में ऐसा इस्थान बिलाना है, जिसकी सब इज करें तो ज्ञान पर महस्ते की ज्ञान बड़ा है दिगरी कभी बड़ी मेरी बात माने तो मत भेजें सुनिए अगर मुझसे पूछेंगे तो बिल्कुल मत भेजें आप बूलेंगे फिर क्या करेंगे मैं आपको बोलता हूँ वह बहुत बड़ा करेंगे आप इसकूल मत भेजें अपने घर में सिखाईए उनको क्या सिखाए गरिच सिखाए जोड गटाना गुणा और भाद बसे चार चीज सिखाईए गरिच जोड़ना सीखें गटाना सीखें गुणा करना सीखें भाद करना सीखें इतना गरिच सिखाईए और ये जो प्रकरती पूरी आपको दिखाई देती है. फूरा भ्रह्माण इसके बादे में महिति दीजिये उनको जास्ती से जाड़। गाय है, शेती है, गवणक़बालन है, शेती है, फिर उद्योग र्यापार है, इसकी महिति दीजिये उसको भर्षपुर। फिर ब्रह्मान की तूर है, चंद्रमा है, तारे है, ग्रह है, उपंग्रह है, लक्षत रहे, इसकी माहिती दीजे, फिर शिकित्ता की माहिती दीजे, फिर बादवच्चे के सूत्रून को सिखाईए, मैं दारेंटी देता हूँ कि किसी भी शाला से पहुए विद्यार्थी को हमेशा दीट कर देगे, वो आ जाएगा, मैंने तात्य अली को कहा, करवडी ने बुर्कुल शुरू कर दीजे, तो जैसे ही वो बुर्कुल शुरू होगा, मैं अभ्यास्प्यम की पुस्तक दे दूँगा, और वो अभ्यास्प्यम की पुस्तक की आधार के आप महां उनको पढ़ा सकते हैं और इसमें सब व्यसन्मुत प्रीवक संटे परिवार के जच्चे पढ़ें। और फिर दुनिया के सामने आप आधर्श प्रस्टु सब्सकर। कि देखो हम स्कूल नहीं गए और हमको उन सभी से जादा जयान है जो स्कूल के पर्फणाइब। बाद में क्या होगा, बाद में ये होगा, कि ये दस्वी की परिक्षा उनको हम दिलवाएंगे, की दे, शाला नहीं बेजेगे, स्कूल नहीं बेजेगे, दस्वी की परिक्षा उनको दिलवाएंगे, ठीक है, और वो सब उसमें से टॉपर होके निखिरेंगे, बिना शाला औ कि दस्वी की परिक्षा में जितनी महीती चाहिए वो छे महीने में हम उनको करा सकते। मात्र चे महीने और दस्वी में वो 90 परसंट लेके आजएंगे। फिर बारवी की परिक्षा दिर्वाएंगे। तो सर्टिफिकेट तो हो गया। लेकिन उनके दस्वी की परिक्षा और वारवी की परिक्षा के लिए छे महीने का अभ्यास करम पढ़ाके उनको परिक्षा में पास करा लेके। और बहुत अच्छे नमबर से वो 5 यह मेरी गारेंटी है। क्योंकि यह जो दस्वी और बारवी है ना इसमें मार्ट्स कैसे लाना यह मुझे वालू है। उसमें ज्ञान की खुश जरूरत हो। बहुत आसान है उसमें मार्ट्स ज्यादा लाना है। वो क्रीकस जेखो एक रिसक्स में एक दिन पर कंजिंगें इत्मी ट्रेक्स हैं, यहीहां जो वह द ज मैं सिखाव दूह ऐगा, बेरा यह केना आई कि उन्ताइब सामझे पर भाद करना होता रिक्रों सांगें हुबयागोंh तू वह अनलेगों तो झ ayoda यो भाट कुछ है उत पर्द धालेगों तो इतनों जैगा यह सीद्य स्विछied कुछ भी नहीं इन के लिए कुछ भी नहीं महाराश्य बोर्तों तो मेरा यह है प्लैनिंग कि करवणी का गुर्कुल शुरू हुआ तो इसके विज्यारतियों को जस्वी की परिक्षा देके बारवी की परिक्षा देके बस दो परिक्षा बिलवाके बाकी 12 साल उनको ज्ञान सिखाना तो कमी जरूरत की वे लिए मैं मेरा यह prossितमे ना वरर्बाद किया दूसरे बच्चों का नहीं होना कि मेरे 15 में इसकी बूबर साथ कैसे माने यह तो मैंने वो सीखा यह वालों ने नहीं सिखाया are यह कित्सा मुझे बिगुरी वालों से लिए इन खुخम लिए चुछै को करें यहाया से ग्यूश्य उस लिए मैं जो अभ्यास्तृम बना रहा हूं उसने डिसप्वीं कि दो परिक्षाय देने का बागी जारे साल जो है आप उसको जहां इक्षा हो चाला में भरती कराओ और वो बोलती है शाला अच्छी दिन को बाहर लेता है फिर उसको करवणी भेज़ो गुर्कुल अगी शायद अगले साल से शुरू हो जाएगा थोड़ा उसकी ना जो भूलोगो तो तो व्योष्ग में उसको गुछ ऐसा ज्यान सिख और जीसमें उसका रस शाला में शाहिद स्को रस नहीं होगा कि शाला में कुछ ज्यान सिखाते हैं इसका वाद़िकोंNote में इसका प्रशंधे Moi नियुक्टैने। तो गायन चाहे तो बादन चाहे तो न्रेस्ट तिरों मैंसे कोई भी एक संदित का अभ्यास करो चित्रकला का मूर्थी कलाका चित्रकलाका काश्ट कलाका ऐसे अभ्यास उस्वाप कराना शुने कर दो वहीं उसकी सबसे बड़ी पढ़िए और थोड़ा ज्यानेशली वगेरा उसके सुत्र सिखाओ दास मूर्थ के सुत्र सिखाओ और बाद में वो तिलिवत आ जाएगा उसको आपको अनुक्त हुं हमने इक स्कूल चलाए है अब तो उस्वाफ दिशाओ नहीं है तो नहीं है जो घानई ना उव्लकू और भूं चोह सक्दाखोरत एद्सक्राइब में नावगत सबसे नहीं करें वह स्कूल कलाने के लिए मेरे दोस्त हैं वो और उसकी पत्री दोनों रिके चलाते हैं उसका नाम है संदीपनी गुर्कुल संदीपनी उनके लाम से ऒरोंिक यह लिए किसे पढ़ाई करते संदीपनी खेला के लिए और पैसे लगती है और X, Y, Z तक उनको पढ़ाते। पानी क्या है? कैसे बनता है? कहां से आता है? पीने के लिए कैसे वापरना? नहाने के लिए सब सब सम महिति उनको देदे। फिर जब पूरी महिति हो जाती है तो एक क्लास खतम होती है। वो एक लास तीम थामत हैं चार महीने चल सकती हैं पांच महिने चल सकती हैं प्रेइंग नहीं है चारीस मिनित का पीरेट, पारीस मिनित यह नहीं, सबेड़े से चालू हुआ, दुपहर तक चला, जबी भूख लगी, क्लास बंद हो गई, भोजन किया, विश्राम किया, फिर उठ गए, ठेक लास चाहिए, पीरेट नहीं हुट, सबेड़े जो विशे लिया, शाम तट वो ही पानी के बारे में तुमको जितना विज्ञान गुआ है, अब इसके आधार पर परिक्षा हो गिया, तो परिक्षा में ऐसे ने उनको काम दिया जाता है, जैसे किसी गाउं का तालास है, अब उस तालास के पानी की समस्या है, पानी वहाँ पे रुखता नहीं, या बहुत ज पानी किसे बार आजाती है या बारिश नहीं होती है तो यह समस्या लेकर आपको समाधान करना बायए और नहीं कर पादे चेतलिके साथ बात करते हैं तालाभ को भीट करते हैं घुर्कुल में वापस आते हैं तब उनको माना जाता है कि ये पास हो गए और नहीं कर पाड़े समस्या का समाधान तो फिर दुबारा उनको दूसरे गाउं में जाना पड़ेगा फिर वोई समस्या उनको दी जाएगी फिर उसका समाधान नहीं करें के तो तीसरे गाउं में ऐसे चलता रहे फिर एक विशह कुरा हुआ पानी का अब दूसरा विशह आ जाएगा वो विशह किसा आएगा शेति का आगया या मिट्ती का आगया ऐसे विशह होते हैं और जब वो विजय भी पढ़कर निखलते हैं तो वो सबसे पहली बात होती है कि घर में ही जाते हैं भिल्कुल में उनको कोई दवाओं देख पर दें लिए पाइबा परेशान होते हैं कि आपने बच्चों को भिगार दिया यह तो हमसे दूर भाग गए तो आम ने इनको पैदा किया, हमने फैसमान कोषिश करते हैं और हमारे इसके विजयारती अप झाले हैं वोट तो में विजयारती आप सब्सक्राइब कोई वी एक सवाल में पोछो दुनिया कि पानी के बारे में सब माहिती उनको है अब पानी के बारे में माहिती है तो पानी की समस्या घंबी देश में आएगी उसका समाधान को करें कि अईसे ही हम उनको जंगल में लेकर जाते हैं तो जंगल में उनको अभ्यास दिया जाता धर यह जार यह जारा यह जार पक्षी निकलता है चानको वार जाता है फिर किसी जुरो जी के प्रोफेसर को हम बुलाते हैं बच्चों के बीच में फिर उसको प्रश्ण करते हैं और बच्चों को प्रश्ण करते हैं प्रोफेसर जवाब नहीं देता बच्चे जवाब देता है प्रोफेसर जवाब देने के लिए किताब ढूलता है और बच्चे प्रफेसर क्योंकि उसको पुस्तक का नॉलेज है इनको जिन्मगी के सामने से आया हुआ ऐसा अभ्यास अब यह अभ्यास करने के बाद यह बच्चे पता है क्या करते हैं यह जैसे निकलते हैं हर जेगे इनको बुला लेते हैं सरकार के लोग आप सो सुनके ताजिव होगा यह हमारा हिस्कूल दस साल से चलता है दस साल में लगब 1340 बच्चे वहां से निकले पढ़कर एक भी वेरोजगार नहीं है सब एक भी वेरोजगार नहीं सब के पास कम से कम 10 से 15,000 उपर मासिक पगार वाली नौक्रियां हैं डिगरी किसी के पास है तो आप बुलेगे नौक्रिया कहा मिली हुई है, हर्वेरियम में नौक्रिया है, म्यूजियम में उनको नौक्रिया है, जहां पर जीवित हर्वेरियम और म्यूजियम होते हैं, वहां पर उनको नौक्रिया है, क्योंकि नौलेज उनके पास है, और दुनिया में बहुत सारे न पूचो, क्योंकि इनको जादा माईटी है, जो आईटी आई पास है, डिप्लोमा पास है, और वो इंजिनरिंग वाले उनको कुछ आता है, असर भी लाइन पर खड़ा कर दो, तो गुड़का दोबर कर देंगे, कार बुनानी है, उसको कट्टी में ही डाल देंगे, उनको अल आण। तो अपने को एक ऐसी शिक्षा पढ़लिति लाई है, जो ज्यान आधारिच है, डिप्ली आधारिच, ज्यान पहले है, डिप्ली वा। ज्यान पहले हैं और रजारिच, नई तो इनको ज्यान को थेनगे, उनको अपनी है। नहीं उनको छे महीने में करा देखे उतना परा, मुझे मालूम है प्रश्ण क्या आने वाले हैं, वो तो मुझे मालूम है, अक्षर मंदर है, लेकिन अक्षर मंदर में क्या है न हर साथ परिक्षा दिलवाते हैं, और वो वही परिक्षा है जो सरकान वजे हैं, आपर आजवी नोवी, दस्वी में करवाते हैं, लेकिन हमने तो वो भी नहीं किया है, और अक्षर मंदल में कोशिश वो करते हैं, लेकिन हम तो बिना खोली कहीं को आचे हैं, खोली है ही नहीं, हमारे गुर्कुल में खोली है ही नहीं, बस ऐसे धार हैं, उनके नीचे सब पढ़ाई होती है क्योंकि खोली में पढ़ाई जो है न उन वो बहुत बत्वास है। खोली में पढ़ाई कैसी होती है? बैंच हैं, सबी उस पर बैठेंगे। ठीक हैं, अभी क्यों बैठना बैंच पे। हमको माइटी नहीं, बच्चों को हम धिठा लोूँ है। बच्चों को डैटने का अभ्यास नहीं होता अगर आप उनको जब्रकस्ती बिठाईए नदस-बीस मिनट में वह बोर हो जाएगे वह ऐसे करिyle, वह ऐसे करिगे, वह ऐसे देखिरेंगे, वह ऐसे करिए क्योंकि उनको ये अभ्ध्यास नहीं बैटने का और आपने मार मार के बैट सुनी जिसी के अनुसाशन बैट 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 तो विचारा जो कूदने वाला आदमी है भादने वाला आदमी है उसको छे तास पकड़ के बिठा दिया आपने गोबर गनेश अब क्या करेगा वो हरे टीचर आप चुप एक भी टीचर भुसे का चु तो हम ऐसे मूर्ख योग है जो उनको उल्टी-उल्टी बाते सिखाते हैं और दुनिया के सबसे मूर्ख है टीचर जो उनको सिखाने के लिए जाते हैं खुद को कुछ भाइती नहीं है बच्चों को जबर दस्की बोशाब करादा अभी देखिये एक और समस्या है बेंच है ना बेंच या क्लास मूं तो वो कैसा है ऐसे एक लाइन है ऐसे एक लाइन है माने भर्गाकार है या तो आयसाकार, rectangle है या तो square है, तो rectangle है या तो square है, इसमें सभी straight line है, है न, ऐसे line, ऐसे line, ऐसे line है, जिन दगी में classroom को छोड़ कर कहीं भी straight line होती है, पूरे जीवन में नहीं कहीं बता दो जोजे जहाड़ लाइन, पहाड लाइन, नदी लाइन, विहेर लाइन, कैनान लाइन, कुछ भी लाइन नहीं है जीवन में, तो आपकी उजबर जस्ती उसको लाइन में भछा अच्छा मैं एक और महीत्य देता हूं। हमारे शहरों में बड़े-बडे फ्लैक्स हैं अपार्ट्मेंट्स हैं। सब स्ट्रेट लाइन में है किसे ? अच्छा गाओं में कौन सी चीज़ बाइन गाओं की गली ऐसे है। है न, है गी नहीं। और मैं आपको महिती देता, कि जो लोग स्ट्रेट लाइन वाले अपार्टमेंट में रहते हैं, उन में कभी भी प्रेम और भाईचारा हो नहीं सकता. और जो ऐसी ऐसी गलियों में रहते हैं, वो सभी प्रेम और भाईचारे से रहते हैं. गाउं में एक मीटिंग बुलानी है, सब लोग आ जाईए आदा घंटे में, शहर में बुला के देखो, और वो भी किसी अपार्टमेंट में बुला के देखो, कोई नहीं आएगा, क्योंकि स्ट्रेट लाइन एक दूसरे को काटती है, हमेशा काटेगी ही, इसलिए स्ट्रेट लाइन में गाउं का कोई घर नहीं बनाया जाता, गाउं के घर वैसे होते हैं, जैसे जाण, नदी, पहार होते हैं, जाण तेरा मेरा है, गर भी तेरा मेरा है, नदी तेली मेरी है, हमारी गाउं की गली भी तेली मेरी है, प्रकर्ती जैसी है, वैसे गाउं होते हैं, तो इस इसलिए दुनिया के हर शहर में मारा मारी और काटा काटी सबसे जाए और गाउं में प्रेम और सद्वाव सबसे जाए तो हम बच्चे को कहां भेज रहे हैं क्लास्रूम में वो इस्ट्रेट लाइन है पत्या नाश हो रहा है उसका और रोज छे घंटे मार मार के बिठा रहे हैं चुप बैठ बात मत कर इसको मत दे उसको मत दे उसके लिए आपने जेल बना दिया इसकूल नहीं है जेल है और जब छुटी होती है ना कैसे भागते हैं बच्चे जैसे जेल से छूटे पूछो ना इन बच्चों को क्योंकि उनको छे घंटे त्रास दायक आपने पक्र कर रखा है विचारे वो पैठना नहीं चाहते है वो तो खेलना पूतना उचलना सब उनका काम वही है आपने पक्र के पिठा लिया फिर छे घंटे बाल तन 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 ऐसा तेज भागें ए जैसे जेल मैंसे भागें है और किसी भी बच्चे के दिल को पूछो, कल शाला जाने का है, नहीं जाने का है, तरास है उसको, मानिसिक तरास है। आप घर में देखो अच्छे स्वतंत्र हैं, खेल कूद करते हैं, इदर उदर भाजते हैं, सो जाते हैं, खा लेचे पी लेचे, ऐसी ही शाला होनी के यह जैसा घर है, तब तो वो जाएंगे, नहीं को थोड़े दिन के बाद बोर होके वाते हैं, फिर आप बोलेंगे कि जो ब सक्या नाश उसका हो गया दिमाग का, आप के रहें बड़ा खोशे हैं, बच्चों का सुभाव बिल्कुल वैसा होता है, जैसे गाय के बच्ड़े का, गाय का बच्ड़ा है ना, आप उसको बान के रखो, कितना त्रास हैं, और छोड़ के रखो, कितना खुशी से इधर भा भागेगा, फिर अपनी आई के पास वापस आजाएगा, फिर भाग के जाएगा, फिर ऐसे ही बच्चे होते, वो भागेगे दोडेगे, फिर आई के पास आएगे, फिर जाएगे, फिर आएगे, फिर आएगे, ये जो उनका विकास है, ये जीवन का सबसे बड़ा का, ये स कि और भॉसे कई साल से बोन रहा हूं, करवडी में करलो, ओलुदीन बहुत जगए थोड़ीन बहुत और सब्ड़त सब्ड़त क्या है, उप्किल्में दखत्र केके काते, क्योंकि ज्याद़ पैसे अपने नहीं रखना, अच्छा नहीं है, देखो ज़्यादा पैसे अपने लिए रखोगे तो पास होगा, और पास के भागीदार आख सब, अपने लिए कम से कम रखना समाज के लिए ज़्यादा रख, तो गुल-पुल बना लो, अच्छे से बना लो, मैं उसमें टीचर हो जाओंगा, और आपको पीचर बनाओंगा, फिर आप बच्छों को पढ़ाएंगे, फिर एक गुल-पुल से दो, दो से पांच, पांच के दर, ऐसे पूरे महाराश्तों में खोल देंगे, और मैं आपको गारेंटी देता हूं, सब स्कूल बंद हो जाएगे, हमारे गुल-पुल अगर शुरू हो पढ़ाए तो सर्थाला बंद हो जाएगे, क्योंकि बच्चे सब भाग कर यहीं आएगे, वो अपने आई भाबा को कहिए वहाँ जाने का, क्योंकि वहाँ ज्यादा अच्छी पढ़ाई है, पढ़ाई महाने सीखना, ज्यान लेना, और उसका कोई मतलब नहीं है, इसका पढ़ाई से कोई संबन नहीं है, ज्यान जो जीवन को चलाने के लिए वोगी होगी है, वो पढ़ाई का इसका है, तो वैसा एक करें, तो सही सिक्षा इनको मिले, ऐसी ही सिक्षा में राम, क्रश्न पढ़े थे, राम तो पता है गुर्कुल में गए, ग्रश्न भी और क्रश्न और राम के बाद से सारे हिंदुस्तान के महान लोग गुर्कुलों से ही निकले हैं, तो गुर्कुलों से निकले हैं, इसमें सारे महान लोग तो आगे फिर निकले ही हैं, क्योंकि वहाँ ज्यान आधारित पढ़ाई के हैं, दिगरी आधारित पढ़ाई हमारे आपके छोटे बच्चे हैं उनको आप यसे अभ्यास करके जैसी में मायकी देरा जबन जस्की शाला भेज जाने जाने का उनको प्रोछ साहिब करने का अभी वो शाला नहीं जाएंगे तो आई बाबा मार भेज करने की नीजा जाएगा फेल हो जाएगा अरे पास होके क्या दरने वाला है जो फेल होने से आप दर रहे हैं कमी मत डरिए मेरा तो यह मानना जो बच्चे फेल हो गए वो ज्यादा अच्छे हैं क्योंकि उनका धिमाग खराब नहीं हुआ जो हां जिनको 100% नंबर आ गया वो तो बिल्कुल हैं किसी काम से नहीं है क्योंकि वो तो एक्स वाई होली स्क्वैर ही पढ़ेंगे उनको बाटी कुछ आएगा इसे फेल होने से घबराएगे मत ज्यादा पास होने का दबाव डालिए मत ज्यादा अंक लाने का दबाव मत चौंकि नंबर से विक्टि से दुनिया में कभी भ अभी हो गांगे, ठीक है, यह बहुत जादा अभी हो गया, अभी मुझे जो है, एक जाक्षान में जाना है पंतन, अभी साथ बुझ गया है, जादा देर को आप नहीं उख सकता, वो दे दूगा, आप एक पार शुरू करो,